इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Article 189 के बारे में। ये आर्टिकल बताता है कि विधानसभा विधान परिषद में वोटिंग कैसे होगा, उसका क्या-क्या नियम है और साथ ही साथ जो विधानसभा या विधान परिषद है वो किस प्रकार से एक्ट करेंगे, वो किस प्रकार से अपना संचालन करेंगे। ठीक है, तो इस आर्टिकल के तहत ये कहा जाता है कि जब भी विधानसभा का सेटिंग चल रहा हो, जब भी विधानसभा का सत्र चल रहा हो, उस समय अगर स्पीकर वहाँ पर पीठासीन है, मतलब स्पीकर अगर बैठे हुए अपने जगह पर और सत्र चल रहा हो और कोई बिल पर वोटिंग हो रहा हो, तो उस समय स्पीकर साहब वोट नहीं डालेंगे। ठीक है, और जब मान लेते हैं कि कोई बिल आया, उसके पक्ष में 100 वोट, विपक्ष में 100 वोट, मतलब कि इक्वल वोट्स हो गया, उस समय स्पीकर साहब अपना वोट डाल सकते हैं। इसी तरह अगर विधान परिषद का बात आ जाए तो सभापति मतलब कि चेयरमैन अगर बैठे हो अपने जगह पर और वोटिंग चल रहा हो और बराबर का वोट हो गया तो ही चेयरमैन साहब वोट डाल सकते हैं। पहली बारी में चेयरमैन साहब वोट नहीं डाल सकते हैं। ठीक, पहला तो ये कानून हो गया। दूसरा कानून ये हो गया कि जो मान लेते हैं कि कानून के तहत जो विधानसभा है, विधान परिषद है, उसमें कानून के तहत अगर बदलाव किया जाए आने वाले समय में तो अलग बात है, लेकिन फ़िलहाल तक के लिए जो विधानसभा है या विधान परिषद है उसका जो Quorum होता है, जिसको कि ज़रूरी होता है, Quorum अगर नहीं होगा तो विधानसभा या विधान परिषद काम नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो Quorum में कम से कम 10 मेंबर तो होना ही चाहिए, नहीं तो जितने भी मेंबर हैं उसका वन बाय टेंथ जो बड़ा हो। मान लेते हैं कि किसी भी विधानसभा में 150 सीट है, ठीक है, तो उसका Quorum क्या हो गया, 15 का। और दूसरा तरह से क्या Quorum होना चाहिए था, 10 मेंबर्स का, तो ज़्यादा बड़ा यहाँ पर क्या था, 15 मेंबर, तो क्या बनेगा उसका Quorum, 15 मेंबर्स का। ठीक है, इसी प्रकार अगर मान लेते हैं कि किसी स्टेट का 90 सीट था, 90 विधायक थे, तो उसका Quorum इस प्रकार का वन बाय टेंथ अगर करें तो 9 बनता है, लेकिन यहाँ पर बोला जा रहा है कि 10 मेंबर, तो बड़ा कौन है, तो 10 मेंबर, तो उसका Quorum कितना मेंबर का होगा, 10 मेंबर का। ठीक है, तो इस प्रकार Quorum का डिसीजन लिया जाता है। अब मान लेते हैं कि अगर Quorum नहीं बना, मतलब कि कोई सीटिंग चल रहा है उसमें 10 मेंबर नहीं आए या वन बाय टेंथ जो स्टेट है, जो लेजिस्लेचर है, असेंबली है, उसका मेंबर नहीं आए, तो क्या होगा, तो उस समय में स्पीकर अगर होंगे बैठे हुए विधानसभा के समय में या विधान परिषद के टाइम में अगर चेयरमैन बैठे होंगे, जो भी होगा, तो वो क्या करेंगे, जो सत्र चल रहा है उसको ख़त्म कर देंगे, एडजर्न कर देंगे, बोलेंगे बर्खास्त हुआ, आज का कार्यकाल यहीं पर ख़त्म होता है और तब तक आप लोग मत आइएगा जब तक कि आप लोगों का Quorum नहीं बन जाता है। जब आप लोगों का Quorum बन जाएगा, 15 व्यक्ति जब आप लोगों के आ जाएंगे, तो ही आप लोग अब विधानसभा या विधान परिषद में आइएगा और तभी फिर विधानसभा विधान परिषद फिर से संचालित होगा और फिर से काम करना शुरू करेगा, ठीक है। तो ये था अपना Article 189 जो कि बताता था कि जो विधानसभा विधान परिषद है उसमें वोटिंग कैसे होगा और विधानसभा विधान परिषद जो सदन है उस वो कैसे काम करता है Quorum और वैकेंसीज़ के बारे में, ठीक है। तो ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया हो तो उसको लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल को, and thank you very much.